हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम देखेंगे Table widget क्या होता है और उसे कैसे यूज करते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो चलिए आप समझते हैं हम Table widget को यूज़ कैसे करते हैं, पर उससे पहले हम ये समझते हैं हम Table widget को यूज़ क्यों करते हैं। तो चलते हैं अपने पावर पॉइंट में और इसको डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं अपने पावर पॉइंट पे। तो देखिए, बहुत ही सिंपल टर्म्स में अगर हम बात करें, अगर आपको अपना डाटा Table लाइक स्ट्रक्चर में शो कराना है देन हम यूज़ करते हैं अपने Table widget को। लेकिन आप चाहें तो इस यूआई पार्ट को मैन्युअली भी कोड कर सकते हैं। बट जो हमारे पास यहाँ पे इशू आने वाला है, पहला तो आपके पास ये लाइंस का इशू, जो हमें Table में बाय डिफॉल्ट ये लाइंस पहले से ही प्रोवाइड होती हैं, आपको ये लाइन खुद से ड्रॉ करनी पड़ेंगी। सेकंड इशू हमारा बॉर्डर रेडियस का इशू। अब बॉर्डर रेडियस का इशू क्या है, देखिए आप चाहते हो जो भी आपकी Table कोड हुई है इसके हमारे जो कॉर्नर्स हैं वो कुछ यूनिट से राउंडेड होनी चाहिए। तो आपको क्या करना पड़ेगा, हर रो में जो उसका पहला एलिमेंट होगा उसका जो टॉप लेफ्ट होगा उसको आपको रेडियस ओनली प्रोवाइड करना है। देन जो रो में हमारी लास्ट विजिट होगा उसका टॉप राइट से आपको बॉर्डर रेडियस प्रोवाइड करना पड़ेगा। सेम काम आपको यहाँ बॉटम में करना पड़ेगा। अगर आप ऐसे नहीं प्रोसीड करोगे तो नॉर्मली आप अपना कंटेनर बनाओगे और इसका बॉर्डर रेडियस प्रोवाइड कर दोगे, देन इसके अंदर आपको अपनी रोज बनानी पड़ेगी। ओके, अब यहाँ पे हमारा थर्ड इशू आता है, वो है हमारा अलाइनमेंट का। आपको रो के अंदर हर विजिट को डिफाइन करना पड़ेगा कि वो कितनी स्पेस ले सकता है। उसके लिए आपको एक्सपेंडेड के अंदर रैप करना पड़ेगा, देन उसकी फ्लेक्स प्रॉपर्टी डिफाइन करनी पड़ेगी। ओके, तब जाके आप अपनी Table widget को यहाँ पे कोड कर पाओगे। लेकिन अगर आपको इतना सारा मैनुअली कोड नहीं करना है तो सिंपली आप यूज़ करते हो अपने Table widget का और आपको ये यूआई पार्ट मिल जाता है अपने आप। ओके, तो अब Table widget को यूज़ कैसे करते हैं, देखिए सबसे पहले आपको टाइप करना है Table. इसके अंदर जो हमारी चिल्ड्रन प्रॉपर्टी होती है उसमें आपको अपनी रोज डिफाइन करनी होती है। अब रो क्या है, देखिए ये रही हमारी फर्स्ट रो, उसके बाद ये रही हमारी सेकंड, ये रही हमारी थर्ड रो और ये रही हमारी फोर्थ रो। अब रो के लिए आप डायरेक्ट यहाँ पे रो नहीं इंप्लीमेंट कर सकते हो, यहाँ पे आपको Table row लिखना पड़ेगा और इसके अंदर जो भी चिल्ड्रन आप पास ऑन करना चाहते हो वो आप पास कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे हमने पहली जो रो बनाई है उसमें ये टेक्स्ट पास किया, देन तीन आइकन यहाँ पे पास ऑन किए। ओके, उसके बाद जो इसमें दूसरी प्रॉपर्टी होती है वो होती है हमारी बॉर्डर रेडियस। अब इसमें क्या होता है, देखिए आपको अगर Table के कॉर्नर्स किसी भी यूनिट से राउंडेड चाहिए तो सिंपली आप बॉर्डर रेडियस में वो प्रोवाइड कर दीजिए। देन इसकी थर्ड प्रॉपर्टी है कॉलम विथ। अब आप ये डिफाइन करना चाहते हो जो हमारे रो में कॉलम्स होने वाले हैं उनकी विथ कितनी होने वाली है, तो सिंपली आप ये हमारा एक मैप होता है इसमें आपको पास ऑन करने होते हैं और मैप में आप की वैल्यू पेयर्स पास ऑन करोगे। यहाँ पे जो हमारी की होने वाली है वो हमारा कॉलम्स का इंडेक्स, ये हमारा जीरोथ इंडेक्स है, ये हमारा वन, ये टू, ये हमारा थ्री। इसके आगे आपको इसकी विथ पास ऑन करनी है। ओके, तो ये होता है हमारा Table का कॉन्सेप्ट। अब चलते हैं अपने वी एस कोड पे और इसको कोड करके चेकआउट करते हैं। तो अब चलते हैं वी एस कोड पे। चलिए तो अब समझते हैं अपने कोडिंग पार्ट को। Table widget यूज़ करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे टाइप करना Table. उसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है वो होती है हमारी चिल्ड्रंस की लिस्ट। अब इस चिल्ड्रन प्रॉपर्टी के अंदर आप अपनी सारी रोज डिफाइन करते हो। यहाँ पे जो हमने सबसे फर्स्ट रो बनाई है वो है हमारी ये Table row विजिट। इसके अंदर जो हमारी चिल्ड्रन है, आपको यहाँ पे जो सबसे पहली रो दिख रही है वो हमने इसमें पास ऑन की है।
सबसे पहला जो चिल्ड्रन है वो हमने ब्लैंक छोड़ा है, उसको पैडिंग दी है सिक्स यूनिट से, तो यहाँ पे आपको कुछ भी शो नहीं हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे हमने अपने तीन विजिट यूज करें, पहला एंड्रॉइड का, दूसरा एप्पल का और तीसरा विंडोज का। ओके, तो ये हो गई हमारी पहली रो जो आपको टॉप पे शो अप हो रही है। देन उसके बाद आपको जो ये तीन रोज नीचे और शो हो रही हैं वो हमने यहाँ पे कोड करी है। तो हमने यहाँ पे मेक रो फंक्शन बनाया जिसमें हम डाटा पास ऑन कर रहे हैं और उधर से वो हमें Table row रिटर्न करना है। तो ये रहा हमारा मेक रो फंक्शन, इसके अंदर हमने अपना डाटा पास ऑन किया है। अब डाटा क्या है, देखिए हम यहाँ से नेम और कुछ आइकन्स पास ऑन कर रहे हैं और यहाँ से हम रिटर्न कर रहे हैं अपनी Table row. अब इसमें क्या है, नॉर्मली हमने अपना टेक्स्ट ग्रिड यूज़ किया और सारे आइकन यहाँ से रिटर्न कर दिए जो भी हम इसमें पास ऑन कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको ये सारी रो शो अप हो जाएंगी। ओके, तो अब चलते हैं इसके बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी पे, उसको चेकआउट करते हैं। तो ये देखिए Table के अंदर हमारा बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी, यहाँ पे हमने यूज किया है Table बॉर्डर डॉट ऑल, उसके अंदर कलर, विथ और बॉर्डर रेडियस पास ऑन कर दिए। अगर इसको हम करते हैं अनकमेंट देन सेव, तो यहाँ पे आपको कोई बॉर्डर शो अप नहीं होगा। ये देखिए। ओके, तो इसको वापस लेके आते हैं, देन करते हैं सेव। उसके बाद ये रही हमारी कॉलम विथ प्रॉपर्टी कि आप हर एक कॉलम को कितना विथ प्रोवाइड करना चाहते हो। जो हमारा जीरो कॉलम था उसको हमने 150 प्रोवाइड किया और बाकी जो रेस्ट ऑफ थे उनको हमने 60 प्रोवाइड करी। अगर मान लीजिए हम यहाँ पे इसे सिर्फ 50 कर देते हैं, जो आपका पहला कॉलम होगा जिसमें आपके नेम शो हो रहे हैं, तो इसकी विथ हमारी कम हो जाएगी। अब इसको सेव करेंगे तो ये देखिए। ओके, तो यहाँ से वापस 150 करते हैं और इसे करते हैं सेव। देन उसके बाद जो यहाँ पे हमारी डिफॉल्ट वर्टिकल अलाइनमेंट प्रॉपर्टी है, इसमें क्या होता है, देखिए जितने भी विजिट्स आपके रो के अंदर आने वाले हैं वो कहाँ से स्टार्ट होनी चाहिए। तो अगर इसे मैं कमेंट आउट करता हूँ तो आपके जितने भी विजिट्स होने वाले हैं वो सारे टॉप से स्टार्ट होंगे, बाय डिफॉल्ट वो टॉप सेट होती है। तो इसको करते हैं सेव, तो ये सारे शिफ्ट हो जाएंगे टॉप पे। ओके, तो वापस से करते हैं अनकमेंट देन सेव। तो अगर हम इस वीडियो को रैप अप करें कि Table को यूज़ कैसे करते हैं, सिंपली आपको टाइप करना है Table और उसके अंदर जो हमारी चिल्ड्रन प्रॉपर्टी होती है उसमें आपको सारी Table रोज पास ऑन कर देनी है। अब Table row के अंदर आप वो सारे चिल्ड्रन डिफाइन करोगे जो आपको एक रो में अलाइन करने हैं। ओके, और उसके बाद जो इसकी बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी होती है वो आप सेट कर सकते हो इसका बॉर्डर देने के लिए। देन कॉलम विथ प्रॉपर्टी की हर एक कॉलम की विथ कितनी होनी चाहिए। तो उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आएगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see you friends, till then be safe and keep learning.